नमस्कर शाही ट्रीट्स में आपका स्वाधत है और आज हम देखेंगे मठे की रेसिपी मठा रेसिपी है यह बहुत ही आसान रेसिपी है तो चलिए रेसिपी को शुरुवात करते हैं इसके लिए मैंने यहां पर चाच लिया हुआ हैं मैंने 1 टीश्पुन पावडर शूगर हमस्किश कराते हैं यहां पर मैं सब्सक्रीअ कष्यपी उसका बड़िए उसके यहां की दे चाच यहां सब चाँब चै मिर्ची मेने एक ली हुई है लेकिन हम पुरी नहीं डालेंगे यह पस लिए लैंगे. सब्स पाहले मिर्ची को चॉप कर लेते हैं एकदम बारिक पीस लेते मिर्ची को हमने पीस लिया और हम 1,5-2 इंच संद्रब घ्रेटड एक बीज कर लेंगे यहां पर आप देख सकते हो एक छल्णी लिए मैं थोड़ा इसमें पानी मिला दूंगी। यहां पर आप देख सकते हों क्ला जूटर यहां इस का जूस से इसाद पीहां बचलना कम्लों केनगे चलिए जचाहं तो आप थोड़ा में अद्रप केवे लिखना है पर आप देख सकते हैं मैंने अद्रग का जूस इसमें डाल दिया और उपर का हम इसमें नहीं डालेंगे इसको हम मिक्स कर लेते और हम एक एक चीज इसमें डाल देंगे सबसे पहले हम जीरा पाउडर दाल देंगे उसके बाद हम काला नमक डाल देंगे और हम इसमें डालेंगे जो हमने मिर्ची आदीमीर्च, हरी मिर्च जो हमने बारी की थी वा हम इसमें डालेंगे. इसमें बहुत ज़्यादा मिर्ची नहीं ड़नना हैं क्योंकि यह तो बहुत ज़्यादा ती-खा हो जाता है और इसमें हम पाउडर शुगर मिक्स कर देंगे पी स्वी चीनी और हम इसमें डालेंगे धनिया बारिक कटा हुआ धनिया हम इसमें डाल देंगे और इन सारी चीजों को हम मिक्स कर देंगे इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया इसमें जो जिंजर जाता है उसका उसी के कारण इसका बहुत अच्छा स्वादा जाता है और हम इस तरह से ये मठ्य को तयार कर लिया इस लिए मैंने इसमें डाल शका और ग। अब ऑम इसको सर करते हैं और जो उसकील हमारा अच्छा मठ्य बना हुआ debat झाया विशाओ बस इसमें एक बात का खेल रहे हैए इसमें गात श्यान जो बिलाखा जिंजर का जूस अध्रक का जूस जो निकाला है वह ज़्यादा लेंगे तो भी चलेंगा बहुत इच्छा स्वाथ देता हैं और इसमें आप नमक और चीनी आपके हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हो मिर्ची लेकिन बहुत ही कम रहनी चाहिए इसमें इस तरह से हम गर्मियो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकोन जरूर दबाईए, ताकि जो भी अगला वीडियो रहेगा, उसका नोटिफिकेशन आपके पास, सबसे पहले होचेगा, थैंक ये सो मच.